Hello everybody, welcome back to in the class of special function and integral transformation. आज के सबसे पहले लेक्चर में हम डिस्कस करते हैं unit wise distribution of the syllabus, क्योंकि आपको यूनिट वाइज भी पता होना चाहिए कि कौन से चैप्टर में कितने यूनिट कवर होती है। पहला चैप्टर हमारा है पावर Series, सेकंड है बेसल इक्वेशंस ऑफ फंक्शंस। दो चैप्टर्स में हमारी यूनिट फर्स्ट कवर होती है, यूनिट फर्स्ट। ओके, इसके बाद third and fourth Legendre equations and Hermite's equations, unit second, unit second. Laplace, very very important topic, Laplace equation, inverse Laplace transform and use of the Laplace transforms in integral equations, unit third. सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये पोर्शन। <coughs> सॉरी, वैसे तो पूरा ही इम्पोर्टेंट है, लेकिन <coughs> लेप्लास इक्वेशंस का <coughs> वैसे तो पूरा इम्पोर्टेंट है, लेकिन लेप्लास इक्वेशंस कुछ ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसके बाद एट, नाइन्थ एंड टेंथ तीनों चैप्टर्स में हमारी यूनिट फोर्थ कवर होती है, यूनिट फोर्थ। ठीक है, तो ये यूनिट वाइज डिस्ट्रीब्यूशन है जिसको हम स्टार्टिंग से बिल्कुल पहले चैप्टर से और टेंथ चैप्टर तक कंटिन्यूशन में करेंगे। ओके, तो इसके बाद जब हम वीडियो, सेकेंड वीडियो जो आपका मिलेगा, this is the power series. Okay, so ये uh, जो आपकी बुक है ये हरियाणा यूनिवर्सिटीज़ में फोर्थ सेमेस्टर में अप्लाई होती है और इसका जो कंटेंट है ये भी बहुत ज़्यादा है। तो जो भी स्टूडेंट पूरा सिलेबस करना चाहता है, New Era Maths mobile application download करें और वहाँ पर आप ये कंप्लीट सिलेबस कर सकते हो without skip any chapter. Okay, कोई भी चैप्टर हम स्किप नहीं करेंगे, फर्स्ट से लेकर टेंथ चैप्टर तक कंप्लीट सिलेबस हम करेंगे। तो कोई भी अगर डाउट है आपको एप्लीकेशन के बारे में या सिलेबस के बारे में तो आप कॉल कर सकते हैं eight zero five three eight zero five three six double three four double three. Clear? अभी हमारा मेन मोटिव यही होना चाहिए कि हम पूरा सिलेबस करें, कोई भी चैप्टर स्किप ना करें, क्योंकि हमें नहीं पता कि अब के बार में कोरोना की वजह से कोई बेनिफिट मिलने वाला है। ओके, तो इसको आप भूल जाइए कि जो अभी तक पेपर पैटर्न आया है, हाफ सिलेबस कर लिया काम चल जाएगा। और क्योंकि इन फ्यूचर भी जब आप एमएससी फिजिक्स से एमएससी करोगे तो भी आपको ये चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी, समझ रहे हो। लास्ट के दोनों यूनिट्स अगर आप फिजिक्स से कर रहे हो, मैथ्स से कर रहे हो तो बिल्कुल काम आएंगी, फिजिक्स से कर रहे हो तो भी आपके काम आने वाली है। सो, हमें सिलेबस कंप्लीट करना चाहिए, कोई चैप्टर स्किप नहीं करना चाहिए।
Okay, so इसको आप स्टार्ट करें और बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ के, क्योंकि इसके ऐसे क्वेश्चंस हैं जब तक हम इसके कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर कर लेते तब तक क्वेश्चन निकालना पॉसिबल नहीं होता है, राइट। सो आप कंप्लीट सिलेबस के लिए डाउनलोड कर सकते हैं New Era Maths mobile application and start your courses.